दोस्तों एक question मेरे पास बहुत बार पूछा गया कि Amazon पर सेल हमारा अच्छा हो रहा है बट जो Amazon पैसा टांसपर करता है उसमें profit margin अगर हम चेक करेंगे एकदम ना के वराबर जबकि हमने margin set करके रहा था minimum तो हमें 100 रुपाई का margin आना ही था सब कुछ काटने के बाद सारे expenses का करने से पहले प्रोडेक्ट को लिस्ट करने से पहले calculate किया था कि अगर मैं 600 रुपाई में प्रोडेक्ट को बेचूंगा सब कुछ expenses जो भी है मेरा taxes प्रोडेक्ट की प्राइस पैकेजिंग और भी जो कमिशन है सब कुछ मिला कि अगर मैं 600 रुपाई का profit आ जाएगा बट यह आपने calculate किया था लिस्ट करने से पहले प्रोड़क्ट होने के बाद आपने दुबारा का चेक किया कि वह जो प्रोड़क्ट अपने sold किया वह order ID में कितना आपको actual में amount आ रहा है जो अपने 100 रुपाई calculate करके रहा था वह पूरा 100 रुपाई आ रहा के नहीं या उससे भ प्रोड़क्ट करके दिखा दूंगा प्रोड़क्ट करने का तो पेमेंट की बारे में आपको अच्छा जानकरी अच्छा नॉलेज होना चाहिए कि जब आप अपनी पैसे को अच्छे से मैनेज कर पाएंगे तब बिजनस को भी ग्रोग कर पाएंगे वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग आपके लिए नॉलेज़ेबल है वीडियो को पूरा देखते रहिए और अगर आप नए उस चैनल पर सब्सक्राइब करके वेल आइकन को प्रेस कर लिजी लेट्स बेगिन आपको लॉगिन करना परेगा Amazon Seller Central पेमिंट का जो सेक्षन है उस पर आना परेगा पेमिंट की सेक्षन पर आने के बाद आपको क्लिक करना परेगा ट्रांजेक्षन व्यू क्लिक करने के बाद देखी यहां पर फाइंड ए ट्रांजेक्षन लिखा है तो जो प्रोडक्ट को आपने सेल किया है अगर आप उस पर्टिकुलर ओडर आइडी की जो पेमिंट ट्रांजेक्षन डेटेल्स है उसको चेक करना चाहे तो इसके लिए आपको ओडर आइडी को यहां पे डालना परेगा और इस ओडर आइडी जो आपने यहां पे डाला यह प्रिपेड है या सी ओडी है वो अकाउंट टाइप सिलेक्ट करना परेगा करके आप जब सर्च करेंगे तो आपके सामने ट्रांजेक्षन फॉर ओडर आइडी आ जाएगा और यहां पे देखने में आपको लग रहा है कि बहुत ही सेंपल है बट गैस इसमें कुछ चीजे हाइड है जो आपके सामने ओपन ली यहां पे लिखा नहीं गया Amazon ने कहीं बताया नहीं है तो वह मैं आपको एक्स्प्लेइन करूंगा इससे पहले आपको मैं एक Amazon का जो payment cycle चलता है वो seven days का अगर आपने seven days के अंदर जितना भी order IDs को मतलब चेक करना चाहेंगे जो भी order को आपने sale किया है वो अगर COD है तो COD को select करके settlement create आप select करके search करेंगे तो कुछ ऐसा transaction का details आपके समने open होके आ जाएगा COD का आप कर सकते हो वैसे private का भी कर सकते हो same process और next next करके आप check कर सकते हो और यहाँ पर जो last में आप देख पर हो ना total के ऊपर amount लिखाए इसमें अगर आप click करेंगे तो same detail वाली page तो same detail वाले जो transaction page है उस पर आ जाएगगे तो यहाँ पर transaction है page का आप देखेंगे यहाँ पर sale process लिखाए 505 लिखाए तो इस product का जो selling price है बो है 450 और shipping cost है 55 हो सकता है आप जो product sale कर रहे हो उसका selling price है 200 shipping cost आपने लगा के रहाए 60 रूपीस यह हो सकता है आपने sale कर रहे हो 300 में shipping cost है आपका 100 रूपीस तो जो भी आपका sale price होगा और shipping cost होगा उन दोनों amount को मिला के sale process यह number यहाँ पे total लिखा रहेगा जो amazon.in पे live रहत है आपका amount लेकिन इस amount को जिस price में हम sale करते इसके अंदर बहुत सारे price हम लोग add करते जैसे amazon का commission फिर tax product का purchase price हमारा profit बहुत सारा ऐसा price include करके तब जैकि यह final price बनता है लेकिन customer के पास जो invoice जाता है उसमें तो यह सारे details नहीं होता customer के पास दो चीज होता है एक आपका product का price क क्या है बो लिखा रहेता है उसमें shipping cost क्या है बो लिखा रहेता है और उन दोनों का tax क्या है बो लिखा रहेता है तो amazon ने यहाँ पर वूई उसी चीज का price breakup करके दिखाया है तो यह जो product sale हो रहा है इस product का tax लग रहा है 68.64 जो customer pay कर रहे है customer की invoice पे mention रहेगा shipping cost जो है वो 46.61 और उस shipping cost के अंदर shipping का tax है 8.39 तो यह दोनों को मिला के total shipping cost बन रहा है 55 और इसको मिला के product का price बन रहा है जो है 450 रूपिस और इन सभी को मिला के यह total amount बन रहा है इसके बाद यह आपका total amount बन गया इसके बाद इन यह total amount के उपर amazon चार्ज करता है TCS IGST जो government का rules है तो यहाँ आप जो TCS IGST है यह amount आपकी GST portal पर reflect करता है हर एक order ID के उपर आपका charge किया आ जाता है और इस amount को GST filing करने की time आप claim कर सकते हो जो आपको refund मिलता है tax filing के रूपे इसके बाद Amazon fees Amazon का commission आपको यहाँ पर लग रहा है तो जो total आपका amount है यहाँ पर देखो दोस्तो Amazon कैसे calculation करता है आप product price लिखते हो और अलग से फिर shipping cost तो जो मानलीजी आप जिस category में sale करो उसमें tax है 17%, 12%, 13% कुछ भी amount हो सकता है तो जो product का selling main price है 450 रूपीस उसके उपर Amazon ने commission चार्ज करके इतना commission लगाया जो भी commission rate है इस category के उपर फिर इस commission के उपर IGST लगा 13 रूपीस 77 पैसा यह IGST भी आपको refund मिल जाता है GST portal पे इसके बाद एक fixed closing fee रहता है जो आप सबको पता है कि price range के ही साब से होता है 250 के अंदर आपका product है तो एक fixed amount लगता है फिर उसके उपर जा रहा है product तो उसके उपर एक fixed amount लगता है तो fixed closing fee यहाँ पे लग रहा है 30 रूपीस इस fixed closing fee के उपर आपका IGST लग रहा है 5 रूपए 40 पैसा जो आपको IGST पर refund मिल जाता है और shipping holdback shipping holdback क्या है जैसे मैंने पहले बताया कि आपने एक shipping cost रखा एक selling price रखा तो यहाँ पे जो commission लिख के आता है यह अपका selling price के उपर आता है और shipping holdback के उपर जो amount लगता है जो shipping अपने रखा था उसके उप यहाँ पे Amazon ने डाल के रखा है तो यह सारे amount मिला case में से minus अगर हम करते तो आपके हद में पैसा बचता है 364 रूपीस include यह जो customer आपको GST pay किया सब कुछ इसके अंदर है ठीके अब यह 364 रूपीस में से Amazon के थूरू जो आपने प्रोड़क्टों ship किया था हो सकता है अपन amount से minus हो जाता है जो Amazon ने यहाँ पे दिखाया नहीं कहीं पे तो यह आपको खुद से calculate करना होता है देखूँ यहाँ पे minus 60 दिखा रहा है तो इस minus 60 को हम इस amount से minus करेंगे इसके लिए मैं calculator open कर लेता हूँ तो यहाँ पे है कितना हमारा amount 364 मैं round figure में लेता हूँ 364 minus 60 तो 304 र पिस हमारी finally बच रहा है इस amount में अगर हम product को sell करेंगे अब दोस्तों इसके अंदर भी बहुत सारा hidden charges है जो मैं आपको step by step explain करूँगा अब ऐसे ही आपने बहुत सारे order मतलब ship किये होंगे different different category में different different tax rate है तो यह सारे जो amount सब कुछ काड़ने के बाद मतलब काड़ने के बाद बचता है ना ऐसे किसी order में आपको बच रहे है 200 किसी में 500 किसी में 600 किसी में 700 इसमें बचा है 300 तो यह सारा amount एकटा होके आपका जो payment cycle का जो pre-aid है ना उसके अंदर add हो जाता है जो आपको payment transaction की main page में दिखाएगा यह main page है payment transaction का settlement create का तो इसके अंदर वो सारा पैसा एकटा होके आता है इस पैसे में से जो भी आपका 7 दिन का sale है इस पैसे में से अपका क्या-क्या minus होता है फिर यहाँ पे जो भी अपने sponsor add को run किया था वो sponsor add अपने run किया उसका amount जितना भी होगा minus हो जाता है then यहाँ से आपको जो return मतलब customer reject shipping आता है न product उसका जो shipping cost लगता है वो यहाँ से minus हो जाता है काटता है Amazon और कुछ expenses जैसे की weight dimension audit report वो भी cut जाता है and finally जो amount बजता है उसमें से कुछ amount Amazon reserve करके रखता है और बाकी के amount आपको release कर दिया जाता है और next payment cycle में यह reserve amount भी add होके आता है ऐसे ही Amazon का payment cycle चलता है तो यह हो गया एक transaction ऐसे काम करते है अगर मैं detail में जा हूँ उस transaction की यह जो amount हमारी पास बचा था ना इस product को sale करके सब कुछ minus करने के बाद यह जो amount बचा था इसमें से अगर हम actual profit calculate करेंगे तो वो कैसा होगा तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर दो चीज़ calculate करना पर है एक होगा customer ने जो tax आपको दिया है वो GST को pay करना होगा और Amazon पर आपने जो tax pay किया था उसका कितना आपको credit मिल दा है तो इन दोनों का हम सबसे पहले calculate कर लेंगे देखिए यहाँ पर IGST जितना भी है और TCS के amount इसको अगर मैं calculate करता हूँ देखो एक Excel मैं open कर लेता हूँ यहाँ तो मैंने यहाँ पर Excel open कर लिया और यह जो 304 बच रहा है ना 304 यह मैं यहाँ लिखके रखता हूँ इसके बाद मैं calculate करूँगा कि कितना tax हमें GST को pay करना है तो हमारी जो tax pay बनता है GST को 68.64 68.64 मैं round figure में लेता हूँ ठीक है एक basic हिसाब के लिए 68 plus और यहाँ पर shipping के उपर जो tax है 8.39 तो यहाँ पर 8 मैं लेता हूँ तो 76 हमारा total tax बन रहा है गौर्मेंट को GST को pay करने के लिए तो इसके लिए तो जो हमारा tax के amount है उसको भी मैं Excel पर लिख ल रूपीस यहाँ पर है यह मैंने 76 यहाँ पर लिख लिए यह मैं इसको rate color में कर लेता हूँ क्योंकि यह हमारी minus होगा ठीक है यह tax का amount है यह मेरा main amount है जो Amazon ने हमारी bank पर transfer किया इसके अंदर यह 76 है ठीक है ना इस amount के उपर अब यह जो सारे amount है इसको भी plus करेंगे हम तो यह यहाँ पर हमारे GST क्या बन रहा है 4 plus 13 plus 5 plus 1 तो कितना बन गया यहाँ पर 23 23 को मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ तो 23 जो यह amount है इसको Amazon ने government के पास already दे के रखा है जब आपने Amazon को tax pay किया था तो यह हमारी यहाँ पर amount हो गया इसके इलाबा अगर अपने product GST दे के purchase किया है तो वो भी amount government के पास मतलब GST portal पर already होगा input के लिए तो वो सारा amount माल लीजिए अपने ऐसा product sale किया 2-3 जार product sale किया और आपका जो tax बना 1 लाग से 1.5 लाग के आसपस आपका tax बनाए तो ऐसे ऐसे गर किया आपने calculate किया कि एक product का मेरा tax हुआ है 70-6 एक्सपीर और एक तो जब आपने filing किया तो देखा आपने कि आपका जो credit already available है बो है 76-80,000 और बागी का पैसा आपको extra देना परेगा तो जो बागी का पैसा है बो आपको extra देना परेगा बो मैं एक को example यहाँ पे simply करके दिखा देते हूँ देखो 23 Amazon ने पहले आपको देखे रखा है GST portal पर और 76 आपके पास है तो अगर 23 में से मैं 76 यहाँ पर माइनस करता हूँ तो जो पैसा बचेगा बो आपको extra पे करना है 76 माइनस 23 तो 53 यहाँ पर बच रहा है तो 53 जो है बो आपको extra पे करना परेगा GST के लिए अगर आपने GST देके product purchase किया यह तो यह 53 और भी कम हो जाएगा आपको मान लीजे और भी आपके पास यहाँ पे 53 की जागा आपको only 30 रुपीज पे करना परे या 10 रुपीज पे करना परे यह आपके ओपर डिपेंड है कि आपकी GST प्रोटाल पर कितना credit एवेलेबल है अगर आपने किसी से भी product लेने की time पे GST पे नहीं किया और उसने आपका GST filing नहीं किया तो आपको यह पूरा tax का amount pay करना परेगा तो यह जो amount है इसको minus करने के बाद हमारे पास जो extra amount बचता है वो ही हमारा होता है main amount उसमें से भी हमें product का जो cost है बो minus करना परेगा पहले माँ आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे तो मान लेता हूँ कि मैं आपके पास कोई credit पहले से available नहीं था GST portal पर आपने without GST bill purchase किया था product को बस Amazon का जो tax है वो ही आपके पास available था तो 23 में से 53 हमने अपने pay कर दिया तो 304 से मैं आगर 53 को minus करता हूँ 304 minus 53 304 से हम क्यों minus कर रहें क्योंकि यह पैसा हमारे bank पे आया है tax के साथ पूरा पैसा bank पे जो customer ने pay किया था समझ रहे हो ना तो वो पैसा हमारे पास आया था और यह पैसा tax Amazon ने GST को pay किया था लेकिन month की end में जब GST filing की बारी आई तो देखा गया कि हमारे tax portal पर कुछ extra पैसा बन रहे है जो हमें pay करना परेगा तो जो पैसा Amazon ने हमें transfer किया था उसमें से जिस पैस 21 में से आपका जो product का price है वो आप minus करोगे फिर अगर आपका packaging and labor charge है उसको आप minus करोगे transportation charge है उसको आप minus करोगे and then उसके बाद जाके जो पैसा आपके पास बचेगा वो होगा आपका actual profit एक product के लिए यह तो एक product के calculation मैंने दिखा दिया ऐसे आपको एक ही product के निकाल अगर overall business का देखना है कि अपका turnover कितना है उसका calculation वो सब अलग है मैं order advice transaction आपको दिखा दिया यह थोड़ा complicated process है अगर आपको problem हो रहा है समझने में मुझे भी जब मैंने भी सीखा था तो मुझे भी problem हुआ था दोस्तों एक बार में समझ में नहीं आता देखके बहुत बार समझ क इससे उससे पूछ के sales support पे बात करके तब जाके यह सारे बात है मेरे दिमाग में आया और clear हुआ थोड़ा time लगेगा अगर आगर आप business कर रहे हो तो इस सारे चीज़ों के उपर आपको ध्यान देना परेगा क्योंकि आपको पैसे की जो management है अच्छे से करना परेगा नही तो आपको जो business है उतना growth होगा नहीं आपको समझ भी नहीं है कि business grow क्यों नहीं कर रहा है sale तो मैं कर रहा हूँ तो यह easy ship का दिखाया है मैं आपको flex का और fba का भी दिखा देते हो कैसा दिखता है transaction page तो fba की transaction है वो कुछ ऐसा दिखता है देखो यह easy ship का इसमें अलग से कैसे sale करते हो जो shipping cost है आपको उसी के अंदर calculate करके रखना होता है main जो price है क्योंकि उसमें आप अलग से तो shipping cost नहीं दिखा सकते ना के 500 मेरी product की price और shipping cost मैं 80 रूपीस ले रहा हूँ ऐसा नहीं होता वो include करके आपको sale करना होता है तो जो product का हमारा main price है Amazon पे sale हो रहे है 739 112 रूपीस तो यह पैस आपका tax बन रहा है जो government को आप pay करेंगे GST के रूप में customer आपको देता है और same process है यहाँ पर commission charge हो रहा है IGST फिर यहाँ पर shipping cost को कैसे Amazon एक साथ add कर दिया ABA में ऐसे ही होता है ABA और sale Netflix में ABA weight and handling fees के नाम से यहाँ पर आता है और easy ship में अलग से रहता अब कर रहता है फिर जो amount आपके पास आता है ABA का उसमें से आपको product की price और आपका packing cost logistic यह सब minus करना होता है logistic means आपने मान लीजे चाइना से product को लाया इंडिया पर फिर आपने जो product है उसको locally purchase किया यह actually आप पहले ही include कर देतो तो profit निकालने के लिए आपको यहाँ से minus कर आप मुझे instagram पर पूछ सकते हो youtube पर comment भी कर सकते हो और हाँ बात एक guys अब लोग बहुत लंबा question पूछ लेते हो इतना लंबा पूछो के तो परने भी time लग जाता है ना तो मैं एक का reply करू तो दूसरे का नहीं कर पाता मैं बहुत ही limited time के लिए on होता हूँ और quick कोशिश कर तो हर किसी को reply करने के लिए क्योंकि एक responsibility है professional channel है Amazon पर जो लोग जुरे हुए sale करना चाहते है important है तो इसलिए मुझे question थोड़ा small पूछिए छोटा question पूछिए जिसे मैं reply भी easy लिग कर पाऊ आपकी question का so thank you for watching guys next video मेरा flip card transaction के उपर मैं बनाऊंगा अगर video पसंदा है तो like कर दीजे channel पर नया हो तो subscribe कर लिजे and finally thank you for watching